सुभान अल्ला, सुभान अल्ला आया था मैफिल में आखें बेचने जब गया वापस तो मेला ले गया पढ़के उसने नाते पाके मुस्तफा सबके हिस्से की अकेला ले गया पढ़के उसने नाते पाके मुस्तफा पढ़के उसने अकेला ले गया खजराद, बड़ी कुशी में तरूरी है रहबर शरीयत, पीड तरीकत, शेख लमशायथ, खदर अल्लमा, मौलाना अलहाद, अश्याच, स्यद फफफरुदीन अश्रफ सहाथ कि बला, अश्यविल जिनानी, साहिर सज्जादा, वज़ानसीर मट्वे अश्रफ, और साथी साथ, रहबर शरीयत, पीड तरीकत, मुहतर स्यद फैजान अश्रफ सहाथ कि बला उर्फ श्याद विया सहाथ कि बला बस्खारी श्रीफ हज़रात ये वो निगाह है जब जर्रे बें पड़ जाए तो जर्रा आफ़ताव बन जाता है हज़रात मैं द्वाई लेते हैं आप उनके चेहरे की जारत कर रहे हैं हम खास करके अंजमन फैजान सिम्ना के तमाम मिम्बरान की जाने से हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं और हज़रात ये मुशायरा बड़ी तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है थ्वास हम मुस्कुराएं मुस्कुराएं के कहदे सुभानला और जोर से मुस्कुराएं के दे सुभानला मेरे हुजूर से जिसको जितनी मुहबत उतनी जोर से बोले सुभानला और जोर से बोले सुभानला हज़रात बड़ी तेजी के साथ मुशायरा आगे बना रहा है अब बिला ताकिर जैसा की कन्मिर मुशायरा ने मुझसे कहा अब बिला ताकिर आईए हज़ा कुछ खतीब की बारगा में अरीज़ा पेश चिया जाए जिसने अपने खिताबत के जरिये सिर्फ अम्बेटकर नगर ही नहीं सिर्फ फैजाबाद ही नहीं सिर्फ यूपी ही नहीं बलकि हिंदोस्तान के अक्सरों बेश्टर गोसे में अल्लामाँ शफिवुद्दीन सहब किबला किछोचिवी के नाम से जो जाने और पहचाने जाते हैं हजरात आज कल वो दर्सों कद्रीज का काम संगाओं जिलाफ फते हिकुर में अंजाम दे रहे हैं और उनके साथ मुहतरम हमारे बड़े भाई राजिव भाई जो संगाओं से तालुक रखते हो भी तश्रीफ लिया हैं उनका भी खैर मक्तब करते हैं आईए उनका इस तकबाल पूरा मजमां वल्भा disrespect करते ही बें वल्मा कराम करते ही दायं से लेकर वाधे से लेकर सारे लोगों से घुदारिश है आप बलंद आवासै इस तकबाल कर लिजिए ंँछालला थाला हमारे फ्हरिसक्भाई में हैंच ऐसे शोरा किरां मभी बाता ही और जोर से नारे तक्बीर, नारे रिसार, अंजमन फैजान सिम्रा, आल इंडिया नातिया मुशायरा, वल्माए अहल सुन्न, अल्लामा शफिय उद्दीन चाहब कि विला, नारे तक्बीर, नारे रिसार, जिधर भी देखू मुहम्मद की शान खुजबू दे, जिधर भी दे कि शुलकते हैं नाते अहमत पर, पढ़ू जो नातो मेरी जबान कुजबू दे काबिल एकराम, मौजजद सामी हैं, हाजरी हैं, इस टेज़ पर बैठे मिली मौजजद जर्मकर्ण, वल्माए बिल्लत इसलामियां, मजद हाने खेर अलाम, खुसोस बिल्खुस, हजूर साहिब सज्जदा, और, उस्ताद मौलमीन, हजरत अल्लाम मौलाना, अब्स देज़ साहब कि बला, वदीगर वल्माए किराम, शौरा इसलाम, शौरा इसलाम, असलाम अलेकुम, रहमतुल्हीं, वल्यक्तुम, अल्यक्तुम, वल्यक्तुम, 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 वल्य कानु मिन कबल अल्फिद अल्मु भी आमन तो बिल्लही सदक ल्लाहु लदीम वस्दक रसूलु मन अल्मी अमीर करीम बलन दावासे दुर देखा करेंगे यह सम्मिल करके बावमस सले लावा सले लावन नबी लुम्मी वालिह सले लाव लिए सल्म सलातों वस्दक रसुलिशल्लाई सलातों वस्दक रसूल्लाई काबल मुबारब बाद हैं मौरा इस तारीक साथ कांफरंस में बल्कि यह कह लीजिये एक तक्रीर हो रही है खैर वर्कत के लिए मौशायरे में हादर हुए और सबसे बड़ी खुशी की बात ये है कि हमारे सरों पर जो साया है वो भुजूर मखदूम अश्रफ जहगीर सिम्राली का साया है सुखान ल्ला, सुखान ल्ला अपने बाते की निगास से हम और आप उनकी अवलाद का दीदार कर रहे हैं आले रसूल, हुजूर सायब सज्जादा हमारे दर्मियां जलवा फ्रोज है मुझे खुशी हो रही है कि आप अज़राद इस तारीखी प्रोग्राम में अच्छी तादाद में शिर्कत फर्माए हुए है परवर्दिगार आलम हम सब की हादिरी को खबूल फर्माए हुए मेरे बाद मुझारे का प्रोग्राम बास दापता तोर पर चलेगा मैं अपने आदत के अतबार से दो तीन शेर पहले प्रेश कर रहा हूँ सबाने बाई शेर देखिएगा इश्क सरकार कलेजे से लगा रखा है परन दावा से कहिए सुभाने लाई काबले मुबारक बाद है कमेटी के लोग कि एक ऐसा चिराग रोशन किया एक शजर ऐसा मुभबत का लगाया जाए जिसका हम साय के आगन में भी साया जाए वो सब्सक्र लगाया है शेर देखें कि इश्क सरकार कलेजे से लगा रखा है रे इश्क सरकार कलेजे से लगा रखा है हमने इस दोर में इमान बचा रका है वो कैसे कुराँ को मिटाएंगे जमाने वाले कैसे कुरान को मिटाएंगे जमाने वाले हमने कुरान को सीने में बसा रखा है एक शीर आखरी शीर सुन लिजिए कि दीन अहमद न मिटा है न मिटेगा जालिम दीन अहमद न मिटा है न मिटेगा जालिम अर दीन अहमद न मिटा है न मिटेगा जालिम अर दीन अहमद न मिटा है न मिटेगा जालिम इसको शब्बेर ने काधे पे उठा रखा रखा है मैं करम फर्मा विराम दस्तगी भाई की दावत पर कमेटी की दावत पर यहां पर हाजिर हुआ और आफदरात के रूब रूब हुजूर मखदुम अश्रफ चहंगिर सिन्नानी एरे रहमत और रिद्वान के दायार में इस वक्त मुझे बोलते हुजे खुशी हो रही है आई है दुनिया में चब चब एद मिलादे रसूल भी यह सुहार रखा और एक पले में वो दोनो एक पले में ये एक दोनो एक पले में ये एक दोनो एदों से है पढ़कर एद मिलादे रसूल मैंने अपनी तक्रीर का उन्वान हुजूर रह्मति आलम सलिल्ला हुल्य सल्म की आमद आमद को बना लिया जिनके लिए आला हदरत फाजल अब्रेलवी रह्मतुल्ह ताला ले रिशाद फर्माते हैं कि वो जो ना थे तो कुछ ना था और वो जो नहों तो कुछ नहों और जान है वो जहान की जान है तो जहान है नभी कौनें सल्लेल्ला लियसल्म बारा रभी उन्नूर को मुनस्से शुहूद पर जलबा कर हुए थी आज दुनिया बेचेरियों का शिकार है कर्बो इस्तराब इनसानों का मुकद्र बन गया है लोग अमन के लिए दोरे कर रहे हैं और जंग के सामान फराखम भी कर दें गोया अमन के नाम पर जंग की तैयारियां भी हो रही है इनसानी माशरे में बिगाड ही बिगाड दिखलाई दे रहा है मशर्क से लेके मगर्ब तक शमाल से लेके जनूर तक इनसानीत करा रही है जिंदगी के किसी भी शोबे में हमें इनसान इत्मिनान और सुकून की लहरों के साथ जिंदगी गुजारता हुआ दिखलाई नहीं देता जो जहाँ है वहीं परीशान है हयात के जिस शोबे से तालुक रखता है वो शोबे हयात जखमी है उस्ते इनिसानी में एहसास के खंजर उतर चुके हैं इनिसानियत खत्रे में है और आदमियत का कहीं दूर दूर तक पता नहीं है बुराईयों का एक तूफान उठा हुआ है और बेहयाईया शराफत पर शबिखूर मार रही है इनसान जुल्मों सित्म की चक्की में पिस रहा है और इसको पिसने वाला कोई दोसरा नहीं खुद इसकी बियादरी के चालात अफराद रात के अधेरे में जानवर जानवर से नहीं ड़ता मगर रात के अधेरे में ये इनसान इंसानों ही की गलियों में नकलते हुए डरता जिस कर्ब का पूरी दुनिया शिकार है उसकी एक शकल मैंने इज्माली तोर पर आपके सामले रख दी आज से 14.00 बरस पहले इनने सारी परेशानियों की शिकार दुमिया थी हम उसे जहालत की देन कहते थे और कहते हैं आज में इनसान उसी तरह की परेशानियों मुपतिला है मगर आज का इनसान दावेदार इलमो फजल है साइंस उ हिकमत से माला माल है फिक्रों नजर का दाई है सितारों पर कमंद डाल रहा है चांद की चांदनी को गिरफतार कर रहा है मगर सचाई ये है कि ढूडने वाला सितारों की गुदरगाओं का अपने अफ़कार की दुनिया में सफर कर न सका जिसने सूरज की शौाओं को गिरफतार किया जिंदगी की शबे तारीक सहर कर न सका कल जल्म के साथ एहसासे जल्म भी फना हो चुका था गुना के साथ एहसासे गुना भी फना हो चुका था अंबिया एकराम, अकरमु स्वाट उत्तस्लीमात के शांदार पहलू इंसानी निगाहों से ओजल हुचुके थे अखञाद की गद्रे पामान हुचुकी थी रह्य मो करम का साविया बदल चुका था इल्म की जगां जहालत ने ले ली थी इनसानीत की जगां हैवानियत रख्स कर रही थी अव्लाद आदम के लबों का तबस्म रूट चुगा था मजलूम इनसानों का दिल हस्रतो अर्मान का मजार बन गया था तो ऐसे माहौल में इनसानी तकदीर को पलटने के लिए स्यदा आमिना की गोड में फुर्शी देहरा चरवादर होता है हुदूर की आमद का फाइदा पुरान करीम ने यतलू अलैहिम आयात ही वयुजकीहिम वयुआल्लिमु हमुल किताब वलहिकम कहकर के बयान फरमाया लाकानूनियत की शिकार दुनिया को कानून इलाही अता किया रसूल करीम ले जहालत की वादियों में गुम इनसानों को इल्व हिकमत का सबक पढ़ाया एक उम्मी लगब रसूल ने उनकी आमद से पहले उनके तश्रीफ लाने से पहले मुस्तफा जाने रहमत के दुनिया में कदम रंजा फरमाने से पहले या यू कहूं फर्शीद-े-हरा की जलवागरी से पहले आमिना के लाल के तश्रीफ आउई से पहले वाईन कानू मिलकबल लफिज लाली मुबीन इनसान खुली हुई गुमरही में था छुपी हुई गुमरहीयं थी छुपी हुई गुमरहीं थी अकीदे के इतबार से भी इनसान गुम्रा हो चुका था अमल के इतबार से भी इनसान जलालत के सहरा में रख्स कर रहा था बदूनवानियों का ये मरकस बन गया था खुदा से भगावत इसकी सिर्ष्ट में दाफिल हो गई थी 307 और 420 माबुदाने बातल का ये कुजारी बन गया था अपने बाल बच्चों को भी इनसान पहचानने के लिए तयार न था रिश्वत फोरी, जखीरा अंदोजी, लूट घसोट, समाजी बीमारी इनसाफ के बजाए जल्म, मजलूमों को हक देने के बजाए मजलूमों के हुकूप की पामाली, यतीमों के सरों पर दस्ते शफकत रखने के बजाए यतीमों को उचक ले जाना, जुआ शबाबों कबाब, जिनाकारी और नहंजारी दुन्या की कोई ऐसी बत्तरीन आदत इनसानों से छुटी हुई नहीं थी अपने बच्चीों को पैदा होते ही जिन्दा दरगोर कर देना ये फैशन बन गया था और कल की जहारत ये थी, भी पती के मर जाने के बाद, पत्नी को पत्नी की चिता पर सती कर दिया जाता था मगर आज की जम्हूरियत में पती खुद अपने हाथों जहेज की आग में अपने पत्नी को ज्छोंक दिया करता है हजराते गिरामी, मैं आपको बतलाना चाहता हूँ कि हुदूर रह्मति आलम स्लिल्लाहु लियुसल्म इस दुनिया को लानत से बचाने के लिए नेमत देने के लिए मुस्तफा तश्रीफ लाए लानत से बचाने के लिए और नेमत देने के लिए मुस्तफा तश्रीफ लाए दुनिया की सबसे बड़ी लानत क्या है और दुनिया की सबसे बड़ी लानत का नाम है गुलामी और दुनिया की सबसे बड़ी नेमत का नाम है आजादी और आजादी हासल करने के लिए गुलामी की लानतों से बचने के लिए इनसानी फितरत कितनी ज्यादा बेचाइन होती है इसे हम आपको बताएं आपका ये मुलक हिंदुस्तान तो खुद अंग्रेजों का गुलाम बन जुगा है हिंदुस्तान की जमीन ही नहीं हिंदुस्तानी समाज हिंदुस्तानी माश्रा हिंदुस्तानी रस्मे कोहन सब कुछ अंग्रेजों ने गुलाम बना लिया था और इसी गुलामी को तोड़ने के लिए हमारे बुजर्बों ने मामूली गुर्बानिया नहीं दी है सरफ़ुसी की तमन्ना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजुय कातिल में है तो एंग्रे लोगों जब हिंदुस्तान गुलाम था इसको आजादी में बदलने के लिए कितने पापड मुशक्कत के बेलने पड़े है तब जाकर के हिंदुस्तान आजाद हुआ है कितनी आउरते सुहाग से महरूम हुई है तब जाकर के हिंदुस्तान आजाद हुआ है कितने बच्चों को यतीम बनाया गया है तब जाकर के हिंदुस्तान आजाद हुआ है इसकी आजादी आपको योही नहीं मिली आजादी की देवी आपके आगन में योही नहीं मुस्कुराई इनकिलाब जिन्दाबाद का नारा फून के धारों से गुजरता हुआ आया है अश्वाकुल्ला खान ने फैदाबाद के धर्ती पर जब आजादी हिंद के लिए फासी का फंदा चूमा तब आजादी के देवी मुस्कुराई है बच्चे यतीम होते हैं तब आजादी आती है समाज उलट पलट जाया करता है तब आजादी आती है उस्ते इनसानी कोड़े खाती है तब आजादी आती है आजादी के सुर्मा अपनी जान देते हैं तब आजादी आती है जिन लोगों ने गुलामी का दौर देखा है उन से पूछिए क्या गुलामी के जमाने में आप कोई जलूस निकाल लिया करते थे क्या गुलामी के जमाने में आपको कोई तहरीच चलाने की हिम्मत थी गुलामी के दोर में इनसान कितना मजबूर था तो हिंदुस्तान एक जुगराफिया के महदूद इलाकी का नाम है एक सरहदो ममलिकत का नाम है एक महदूद खिते का नाम है इस खिते को आज़ाद करवाने के लिए पूरे हिंदुस्तानियों को जूजना पड़ा है तब जाकर के सिर्फ हिंदुस्तान आज़ाद हुआ है लेकिन मैं आपसे कहना चाहता हूँ तारीक पढ़िए हजरत इसा अली सलाम के तश्रीफ ले जाने के बाद और हुदूर के आने से पहरे पांच सो सतर बरस तक इनसान श्यतान का गुलाम था इनसानी अकीदा भी गुलामी की जंजीरों में जकड़ा हुआ था इनसानी आमार भी गुलामी की जंजीरों में जकड़े हुए थे एक अल्ला कर ददारे दौलत इनसान भूल चुका था नबी कौनेन का सबसे बड़ा केरेक्टर ये है मुस्तफा का सबसे बड़ा किरदार ये है कि आप 12 रवियल उवल को तश्रीफ ला करके आजादी का च्राग जलवाते हैं हिंदुस्तानियों ने हिंदुस्तान को 15 अगस्त को आजाद करवाया है और हमारे पेगंबर ने आलमे इनसान को 12 रवियल उवल पे आजाद के वाया है नारे तक्वीर, नारे रिसालत, सरकार कियामत फैजाने मकदूमे सिमना, अंजमन फैजाने सिमना 15 अगस्त हिंदुस्तान की आजादी का नाम है और 12 रवियल उवल इनसान की आजादी का नाम है 15 अगस्त को सिर्फ हिंदुस्तान आजाद हुआ है और जशन मिलाद के मौके पर इनसान आजाद हुआ है इनसान का अकीदा आजाद हुआ है इनसान के आमाल आजाद हुए है आज समाज ये कहता है कि इसलाम औरतों को तहफुज नहीं देता मुसल्मान औरतों को हक देने से भाग रहा है और लड़ाई औरतों के हुकुक के खिलाफ लग रहा है मैं तो कहता हूँ ऐसे लोग जो खिरत का मज़ाग उला रहे हैं उन्हें किस तरह से जवाब दिया जाए इसलाम औरतों को तहफुज नहीं देता मुसलिम पर असनल्ला पर इतराज हो रहा है मैं पूछना चाहता हूँ कि हुजूर के तश्रीफ लाने से पहले इन बच्चीयों का क्या मकाम था औरतों का क्या मकाम था अरबिस्तान में पैदा होते ही बच्ची दफनाई जा रही थी और हिंदुस्तान में बेवा होने के बाद जलाई जा रही थी लेकिन ये कब हो रहा था जब तक इसलाम नहीं आया जब तक हमारे नभी तश्रीफ नहीं लाया जब तक सरकार नहीं आए जब मुस्तफा आ गए तो वहाँ पर दफनाना बंद हो गए और यहाँ जलाना बंद हो गया बच्ची यों को जिन्दा तरगोर होने से इस तरह से बचा रहे है मेरे आका ने फरमाया मल्लम यरहम सखीर ना वल्लम यौके कबीर ना फलैसा मिलना जो छोटों पे रहम नहीं करता वो हमारा नहीं है और जो बड़ों की इज़त नहीं करता वो हमारा नहीं है तरगाश शरीफ गुर्बो जवार के लोगों आपके महले और गाव में कोई छोटा है और कोई बड़ा है चोटो को जूची मुस्तिफा ने दी बड़ो की इज़त करो और बड़ो को जूची मुस्तिफा ने दी जोटो पर सब्सक्त करो तो जहां पर रहम और इज़त का कंटक्ट होगा वहां फसाद कहा होगा मुझे बताओ वहां आमनों शांती भंग जहां होगी मुझे बिताओ इसलिए आप नबी ये काउने के कवानीन रह्मत को अपने दिलों में जगा दीजिए दुनिया तो आपके खिलाफ लफरत का हत्यार उठाए हुए है आप देखिये इर्तिका की गुस्तगू करने वालों का हाल क्या है मज़भ के नाम पर जो हत्यार इनसानों को दिया जाता है वो इनसानियत के तहफ्स के लिए होता है इनसानियत की हफादत के लिए होता है लेकिन मुझे अफ्सोस है, मजब nov के नाम पर जो हत्यार दिया गया है आज उसी हत्यार का घल्ति इस्तेमाल हो रहा है इसलिए वखता अगया है, मुसल्मालों आज के इस प्रोग्राम में, मैं तुम से कहता हू, वखता आगया है तुम भी वो हत्यार उठाओ मगर वो हत्यार उठाना जो आपको आपके नभी ने दिया है मेरे आका ने दिया है इसलिए कि किरपान के हत्यार से तिरसूल के हत्यार से हो सकता है जल फता हो जाए तुम नभी कोनें सल्लिल्लाव सल्लम के प्यार का हत्यार उठाओ इस हत्यार से तुम जर्बी फत्ह करोगे और दिल भी फत्ह करोगे मकदूम अश्रब जहांगीर वो हमाला नहीं है एक सहाभी है हद्रत आसिम अबने कैस रदियालाहुत आला नहों उन्हों ने जब इस फर्मान को सुना मुसल्मानों तो रोने लगे मुस्तफा ने पूछा क्यों रो रहे हो रहमत का आप गीना बड़ा नाजब होता है आसिम क्या बात है कहिने लगे या रसूल अगर आप तश्रीफ ना लाते तो हमें अज़ाब जहन्नम से कौन बचाता आपके तश्रीफ आउरी ना हुई होती तो जहन्नम की आप सहले चुकारा कौन देता ए नभी आप ये फर्मा रहे हो जो छोटों पे रहम नहीं करता वो हमारा नहीं है ए नभी मुझे वो बच्चीयां यादा रही है जिन पर मैंने जुल्म किया है मैं आपको तवरे जहालत की कहानी सुनाने जा रहा हूँ बेगी हुई पलकों से मेरे मुस्तफ़ा अरब की मखलूम बच्चीयों की दास्तान सुन रहे थे आसिम कह रहे थे या रसूलला मेरे घर में एक बच्ची पैदा हुई मैंने उसकी गर्दन दबा दिया दोसरी बच्ची पैदा हुई उसका भी गला दबा दिया तीसरी बच्ची पैदा हुई उसको भी मार डाला चौती बच्ची पैदा हुई उसका भी मुडर कर दिया चार चार बच्चियों के साथ जल्मों सितम की एक कहानिया ये नभी मैं दोहराता रहा इसलिए कि मेरा समाज मुझसे कह रहा था ये बच्चियों को चनम लेने का कोई हग नहीं है मेरा समाज मुझसे कह रहा था यह औरत कौनेन का वो पाप है जिस पाप को गला दबाए बिगएर खतम नहीं किया जा सकता इसी अपने मजभब के हुसूली के लिए मैं बच्चियों को मारता रहा पांची में बच्ची पैदा होने वाली थी मुझे तिजारत के लिए मुलके शाम जाना था मालूम नहीं था लड़का पैदा हो या लड़की पैदा हो कहते हैं अपनी बीबी से वो सियत करके गया अगर लड़का पैदा हो तो आचल की हवा देती रहना और जिंदगी से दोस्ती करवाती रहना और लड़की पैदा हो तो मेरी ही तरह से तुम भी उसका गला दबा देना ये कह करके चला गया इत्वाक की बात की फिर लड़की पैदा होई फिर बच्ची पैदा होई मेरी बीबी ने मेरी बच्ची का गला दबाना चाहा अंदर से मा की ममता जाब गई और कहने लगी तू मर्द का पत्थर दिल नहीं है तू अवरत की मौमियाई शमा है तू रोशनी दे इस बच्ची को तू पाल इस बच्ची को ए नभी मेरी बीबी ने मेरी बच्ची पर रहम खा करके उसको पालना शुरू कर दिया मेरी निगाहों से छुपा करके एक पडोसी के घर में और नौजसान तक इस तरीके से पालती रही और मैं ते जारत से आता जाता रहा मैं तो ये समझ रहा था कि मेरी बीबी ने बच्ची को मार डाला है मुझे मालूम ना था मेरे ही समाज में वो बच्ची परवान चाह रही है पहते एक दिन अचानक अपने घर में दाखिर हुआ तो मैं ने क्या देखा मेरी बीबी एक बच्ची को शाना कर रही है उसकी जुर्फें सवार रही है आतिशे गजब में भरकर मैं गहा जालिम आउरत हमने तो तुझे बच्चीयों से आउरतों से नफरत करना सिखाया था ये मुहबत का सबब तुने कहां से सीख लिया है मुझे जवाब दे किसकी बच्ची है कहता है या रसूल आल्ला मैंने कहा था मुझे जवाब दे किसकी बच्ची है गुद्रत ने मुझे आईना दिखला दिया ये आईना देख और पहचान किसकी बच्ची है तो बच्ची ने जब मेरी तरफ देखा तो मैंने देखा नाक मेरी नाक थी कान मेरे कान थे होट मेरे होट थे कद मेरा कथा पेशानी मेरी पेशानी थी गोया कुद्रत में मेरे सामने एक आईना रख दिया था एक बरतन रख दिया था और आईना मुझसे पूछ रहा था क्या आईना तोड़ दोगे आईना मुझसे पूछ रहा था क्या अपनी नाक अपने हाथों काड़ दोगे पुद्रत में पहली मरत्वा मेरे इहसास को चगाया था और उसी इहसास के आईने में एक ऐसी शक्ल देख रहा था जिसको कतल करना अपना कतल था जिसका माडर अपनी खुद्गुशी थी जिसको जिन्दा दरगोर कर देना अपने आपको तबाहों परबात कर देने के मतरादिफ था कहते या रसुल्ला इसी कश्मकश में पढ़ा रहा या अब क्या करूँ इस बच्ची को मारूं या ना मारूं या नवदस साल की हो गई है इसी सोच में पढ़ा रहा रात जब आई तो नीद की आगोश में मेरी बीबी भी गुम हो गई मेरी बच्ची भी गुम हो गई सो गया लेकिन दस ग्यारा बजे कब फिर आख खुलती है तो वही सवाल गर्दिश करने लगा तक अब बुर का सवाल अगर ये बच्ची बड़ी होगी बच्ची भी की गोश से बच्ची को निकाला एक कंदे पर बच्ची को रखा दोसरे कंदे पर फाउडा रखा अरबिस्तान के मैदान में पहुँच गया बच्ची को समीन पर सुला दिया और उसकी कबर को खोदने में लग गया कहते हैं या रसूल आल्ला इतने में बच्ची बेदार हो जाती है अरब की रेथ की ठंलक ने बच्ची को बेदार कर दिया और बच्ची ने रात के सन्नाटे ने उठ करके देखा भी बाप जमीन खोद रहा है और जमीन से उनने वाली मिट्टी बाप के दामन को दागदार कर रही है माईला कर रही है तो बच्ची तापके आगे बही और बाप के दामन को जार जार कर फाल फाल कर पुर्नमा आखों से कहने लगी मेरे मुकदस बाप लगता है आपको किसी मालिक ने रात के अधेरे मेरे काम करने के लिए भेजा है यूटी करने के लिए भेजा है यूटी करने क शाले पर जाएंगे, राप के नीद तुम्हारी उचल जाएगी, देखो बाबा, जमीर मत खोदो, तामन तुम्हारे दागदार हो रहे हैं, काश अरब की उस बच्ची से कंटिक होता तो कहता, ए अरब की मजलुम बच्ची, अकेरा तेरे बाप का तामन दागदार नहीं हो र रिवायत को तेरा पाप दोहरा रहा था, उस रिवायत से इनसानियत का दामन दागदार हो रहा था, उस रिवायत से आदमियत का दामन दागदार हो रहा था, खोया इन फिरादी रिवायत, इज्टिमाईी रिवायात को तक अफना दफना रही थी, आसिम कहते हैं, या तूते की नोक से अतनी तेज मारा मैंने उसके चेहरे पर नाक से धून वहाँ मेरी बच्ची के तो उसने आस्मान की तरफ हाथ उठा करके निगाह उठा करके फर्याद किया था कहा था परवर्दिगार आलम ये बच्चीयों पर जुल्म कब तक होता रहेगा इलहालारमीन बाप का तिल पत्थर कब तक बना रहेगा आह जाती है फलक पे रहम लाने के लिए बादलो खट जाओ देदो राह जाने के लिए तो ऐसे माहौल में जब लोग अपनी बच्चीयों को दफना रहे थे मा की ममतार उड़ गई थी बाद की शफकत नापैद हो गई थी ऐसे ही भयानक माहौल में मेरे आका आमिना की कोद में इस तरह से जलवे बार होते हैं भी आपकी आमद से काईला का जर्रा जर्रा जगनगाने लगा वहीं लोग अपनी बच्चीयों को दफना देना बाईसे फक्र समझते थे आज अपनी बच्चीयों के साथ प्यार और हमदर्दी को अबादा समझते हुए नजर आ रहे हैं नारे तक्बीर नारे रिसालत सरकार की आमर जशने हादिये आलम सुभान ल्ला सुभान ल्ला को पहले जलाया गया बाद मैं जब जलने से रुका ये जालिम समाज तो उसको मनहुद समझा गया अगर बेवा ऐउरक अपने घर में से निकलती तो फ़ورण कवम के ठीके दार लोग फ़ورण अपने घर में चले जाते बेवाका जिहरा हम देख लेंगे तो हमारा काम बिगर जाएगा अब सरकार का करम देखो मेरे आका का करम देखो सरकार दौालं ऽे लिए 25 साल के कुवारे है मेरे मुस्तफा और 40 साल की बेवा है हदरते खदीजा एक बेवा औरत को नबी ने अपने लिकाह में ले करके समाले बालों को सहन दिया ये जुन्या के जालिम लोग चहेज की लालच में सुहागन को अभागन बनाते है और मुहम्मद ररसूल अभागन को सुहागन बनाते है नारे तक्वीर नारे रिसाला जशने बारा रभी उलवल अंजमन फैजाने सिमना अभागन को सुहागन बना रहे है कौन बना रहे है सरकार दौालम बना रहे है अरे वो सिर्फ इनसानों के लिए रहमत नहीं है बलकि जानवरों के लिए भी रहमत है नभी ने जानवरों के साथ अच्छे सुलूग का दर्स दिया है इसलिए कि अरबिस्तान की सरजमीन पर लोग अपने जानवरों को पानी पिलाने के लिए लड़ा करते थे ऐसे जानवर बन गए थे एक आदमी कहता था पहले कुएं में डोल हमारा गिरेगा दोसरा कहता था नहीं पहले पानी हम भरेंगे दोनों लड़ जाते थे लोल वही पर पड़ा रह जाता था और ये लड़ाई जमाने तक चला करती थी अब मेरे सरकार दौालम स्लिएल्लाव सल्म का इनकिलाब देखो ये अपने जानवरों को जो कौम पानी पिलाने के लिए लड़ती थी जब दामने मुस्तफा में आई है तो इस तरह से पदली है ये आज समाना उन्ही के नक्षे कदम पर चलने की दुआ और तमना नमाज में कहता हुआ नदर आ रहा है नमाज में कर रहा है एक मौके पर जंग हो रही थी मुसल्मानों صحابہ اکرام کو فتح نصیب تو ہوتی ہے مگر کچھ صحابہ زخمی ہو جاتے ہیں الاتش الاتش کی صدا لگا رہے ہیں پانی پانی کی غٹ لگا رہے ہیں ایک صحابی رسول پانی کا گھراس لے کر کے میدان میں پہنچتے ہیں ایک زخمی صحابی کے پاس پہنچتے ہیں اور جیسے انہوں نے پینے کی کوشش کیا دوسری جگہ سے آواز آئی انہوں نے اپنے ہونٹ کو پند کر لیا اور یہی کہا تھا لے جاؤ ہو سکتا ہے میرا بھائی مجھ سے زیادہ پیاس آؤ یہ کیسا ہی انقلاب پیدا ہوا جو کام جانوروں کو پانی پلانے کے لیے لڑ رہی تھی اپنی پیاس کو دوسرے کے پیاس پہ قربان کرتے بھی نظر آ رہی یہ انقلاب کس کا ہے یہ انقلاب اسی نبی رحمت کا ہے جن کا تذکرہ کرنے کے لیے یہاں پر حملو لگائے ہوئے وہ پانی پینے کی کوشش کرتے ہیں دوسری جگہ سے آواز آئی اپنے ہونٹ کو بند کر لیا کہا لے جاؤ ہو سکتا میرا بھائی مجھ سے زیادہ پیاسا ہو وہ صحابی رسول دوسرے صحابی کے پاس پہنچتے ہیں زخمی صحابی کے پاس انہوں نے پینے کی کوشش کیا تیسری جگہ سے آواز آئی اسی طریقے سے پانی کا گلاس لے کر کے میدان میں زخمی صحابہ کے پاس وہ چلتے رہے چکر لگاتے رہے پانی پڑا رہ گیا اوہ زخمی صحابہ دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں آپ دیکھ رہے ہو کیسا انقلاب پیدا ہوا اور یہ انقلاب کس نے پیدا کیا یہ سرکار دوالم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیدا کیا ہوا انقلاب سبحان اللہ سبحان اللہ اپنی ترسل سالہ زندگی میں وہ انقلاب پیدا کیا ہے میرے آقا نے کہ آج اسی انقلاب کے سائے میں زمانہ اگر آ جائے تو کسی کے نقشے قدم پر چلنے کیے ضرورت نہیں ہے صحیح معنوں میں تم لبی کے ہو جاؤ مقدومِ اشرف کی طرح سارا زمانہ تمہارا بنتا ہو سبحان اللہ تم صحیح معنوں میں لبی کے ہو جاؤ قوم کو یہ پیغام دو اسلام کا مذہب کا پیغام دو بھائی چارگی کا پیغام دو اتحاد کا پیغام دو وہ تین سو تیرہ مسلمان تھے ہزاروں پرباری ہوتے ہوئے نظر آئے آج کرولوں کی تعداد میں ہو کر کے آج ہم تو گلامی کر رہے ہیں اس لیے کہ نبی کا عشق سینے سے نکلتا ہوا نظر آئے نبی کا نام صرف دکھاوے کے تار پر آدمی لیتا ہے صحیح معنوں میں آشقِ نبی بن جاؤ میں کہیں ہاں چاہیے تو سچے پکے مسلمان بن جاؤ تو خواؤں پر تمہاری حکم رالی رہے گی فضاؤں پر تمہاری حکم رالی رہے گی سچے عشقِ نبی بنے تھے خواجہ غریب لواز تو انا ساگر بھی مسلمان بن کر کے ان کے قاسے میں آتا ہوا نظر آیا ہے اس لیے تو ضرورت اس بات کی ہے کہ سرکارِ دوالم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر صحیح معنوں میں چلیں اور قوم کو اتحاد کا پیغام دیں لوگوں کو ایک پریل فارم پر لانے کے لیے جدو جہد کریں سرکارِ دوالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی 63 سالہ زندگی میں وہ انقلاب پیدا کیا کہ وہی لوگ جو سب سے خراب تھے دامنِ مصطفیٰ میں آکر کے سب سے اچھے بنتے ہوئے رہے ہیں سب سے اچھے بن گئے ہیں دامنِ مصطفیٰ میں آکر کے وہی سب سے اچھے بلے ہیں اس لیے سرکارِ دوالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو اپنے سینوں میں صحیح معنوں میں تم اپناو تو ہندوستان میں رہو گے تو کامیاب رہو گے اور قبرستان میں رہو گے تو کامیاب رہو گے یہاں بھی کامیابیاں قدم جونیں گی اور وہاں بھی کامیابیاں قدم جونیں گی پروردگارِ عالم اس پروگرام کو قبولیت کا ترجہ عطا فرمائے آگے کا پروگرام آپ شرائے کرام سے سمات فرمائے ہمارے دستگیر بھائی نے کہا تھا کہ اس کمیٹی کے رکھنے تھے جناب افواج صاحب جو اس دار فانی سے ملک جعبیدانی کی طرف پوچھ کر گئے پروردگارِ عالم حضور رحمتِ عالم صلی اللہ علیہ وسلم کس صدقے میں ان کو جنت الفیدوس میں حالہ سے عالی مقام عطا فرمائے اور ان کے گھر والوں کو صبرِ جمیل کی توفیق نصیف فرمائے وآخرت آوانہ حضور رحمت اللہ علیہ وسلم سلام علیہ وسلم